हेलो गाइस आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Constitution of India के Article 20 subclass 3 के बारे में जो की डील करता है Prohibition against self-incrimination के बारे में जिसका सीधा सा मतलब है अगर कोई भी परसंट वह accused है किसी भी offense का तो उसको नहीं किया जा सकता कि वह खुद के अगेंस्ट विटनेस बने यह हमें समझना है अगर आपने किरिनल जिस्टिस देखी है तो आपको बहुत ही आसानी समझ में आ जाएगा कैसे जो पंकिस्त रिपाठी ने माधव मिश्रा का रूल किया है उन्होंने कैसे समझाया है देखिए इस वीडियो में कोई यह पीपल पर हस्ताक्षर तो नहीं करवाया है कि वह बटा कुछ भी हो जाए स्वयम भगवान स्विव आ जाए ना यहां दरवाजे पर अमलियत कमट का लेकर कि हस्ताक्षर कर दें और कि तेरा कि मत करना कि क्योंकि सिगनेचर नहीं करेगा तो यहां वीडियो में बताया है माधम मिश्रा ने तो ठीक वैसे ही आपको भी अपने अगेंस्ट एविडेंस दने के लिए मजबूर कोई नहीं कर सकता है यह हमें ध्यान रखना है अब हम आर्टिकल 27 को और अच्छे से समझने के लिए हमें केस लौ का सहरा लेंगे जो की है MP शर्म का प्रोटेक्शन चाहिए तो सबसे बेसिक नीड है कि एक परसन अगर उसने कोई offense किया हो और वो accused होना चाहिए तब ही वो इसके अंडर का प्रोटेक्शन ले पाएगा अब दूसरा है to be a witness अब similar ही केस है MP शर्मा वर्सेस सतीश चंद्रा केस में इसी में यह बताया गया ह कि जो witnesses होते हैं वो बहुत ही wider होते हैं जिसमें include होता है oral documentary और तीसरा है testimonial evidence testimonial evidence कौन से होते हैं जैसे कि आपके fingerprints हो गए आपकी handwriting हो गई तो एक example से हम समझते हैं समझे कोई होटल है और वहां पर कोई crime हो गया है तो उस crime scenes पे जितने भी लोग वहां पर मौजूद होंगे वो सभी witnesses होंगे और अगर वो deny करते हैं अपने fingerprints देने के लिए तो ऐसा नहीं कर सकते हैं जो testimonial evidence है वो cover नहीं होंगे article 27 clause 3 में यह हमें ध्यान रखना है अब आपके दिमाग में आया होगा कि जो अभी हम लोगों ने वीडियो देखी थी उसमें पंकर स्रिपार्ठी ने यह कहा है कि आपको signature नहीं करना है तो signature भी इसी में cover testimonial evidence होते हैं मगर वो कर देख होती हैं तो वहां पर तो यह चीश्त सही थी कि वह signature नहीं करेंगे वह उनके उपर है मगर आप अपने testimonial evidence जो पुलिस investigation में अगर आप मना करेंगे तो इस basis पर आपको वह पुलिस station भी ले जा सकते हैं यह हम लोग को ध्यान रखना है और हमारा third और last है compulsion to give evidence against himself अब इसमें हमें यह समझना है कि कोई भी परसन जो की accused है किसी भी offense का वह कंपल नहीं किया जा सकता कि वह खुद के against कोई प्रकार का evidence अगर उसकी voluntary इच्छा है तो ही वह दिया जा सकता है कि जैसे हम कई cases में देखते हैं जो पुलिस होती है वह accused को धराती है धमकाती है और कई बार उनकी अगेंस्ट जो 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 फैमिली होती है उनके अगेंस्ट का होंगी तो वह article 23rd का violation होगा अगर अगर एक्यूज्ट खुद voluntarily चाहे तो वह court में witness box में जाके अपने against confession कर सकता है मगर उसे नहीं किया जा सकता कि वह खुद के against witness बने इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लग रही हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब भी करें और अपने दोस्तों के शाद भी शेयर करें थैंकी फॉर वाचिंग दिस वीड झाल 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 झाल